Hello everyone, welcome to NEET Guru classes. तो आज हम पढ़ेंगे Chapter 7 जो कि है Structural Organisation in Animals। इसका Mind map हम देखेंगे। पूरी तरीके से चैप्टर को मैंने समझाया है और जो बेस्ट पार्ट है इस चैप्टर का, जो मैंने सबसे अच्छे काम किया है मेरे ख्याल से, वो है तीनों ऑर्गेनिज्म यानी अर्थवर्म, कॉकरोच और फ्रॉग को समराइज करना। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, अर्थवर्म को मैंने पूरा एक ही पेज में पूरा कंप्लीट कर दिया है और जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें सारी डाल दी हैं, ठीक। तो कोई भी चीज यहाँ पे बची नहीं है, आपको हर एक चीज यहाँ पे मिल जाएगी अर्थवर्म के बारे में। तो अर्थवर्म को ऐसे ही, कॉकरोच को ऐसे ही, जो तीसरा वाला है उसको भी, तीनों को मैंने यहाँ पे अच्छे से समराइज कर दिया है, ठीक है, अर्थवर्म, कॉकरोच और फ्रॉग को। तो ये बेस्ट पार्ट है इस Mind map का, ठीक। तो शुरुआत करेंगे हम टिश्यू से और इसके आगे फिर हम तीनों ऑर्गन्स को पढ़ेंगे, तब ये चैप्टर खत्म होगा, ठीक। तो तीन चार चैप्टर, तीन चार पेज का Mind map है, आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। अब एक चीज मैं बता दूं कि वीडियो का जो एंड होगा वो थोड़ा फनी होने वाला है, ठीक, थोड़ा फन पार्ट है उधर, तो अगर आपको देखना है तो वीडियो का आखिरी पार्ट जरूर देखिएगा, ठीक है, और वहां पे थोड़ी इन्फॉर्मेशन भी मुझे देनी है, ठीक। तो शुरुआत करते हैं टिश्यू से, ठीक। थोड़ा जूम कर देता हूं मैं। जो ह्यूमन बॉडी है या फिर जो एनिमल्स होते हैं उनमें चार तरह के टिश्यू होते हैं। पहला है एपिथेलियल, दूसरा यहाँ पे देखिए लिखा है कनेक्टिव टिश्यू, तीसरा होता है मस्कुलर टिश्यू और चौथा होता है न्यूरल टिश्यू, ठीक है। तो दो यहाँ पे है एपिथेलियल, कनेक्टिव, बाकी दो अभी आएंगे। तो शुरुआत करते हैं एपिथेलियल टिश्यू। एपिथेलियल टिश्यू दो तरह के होते हैं, पहला है सिंपल, दूसरा है कंपाउंड। जो सिंपल एपिथेलियल होता है वो सिंगल लेयर्ड से बना होता है, यानी एक ही लेयर की सेल्स होती हैं, ठीक है। और ये पाया जाता है lining of duct and tube, tube और डक्ट की लाइनिंग में पाया जाता है, ठीक। Compound, compound epithelial multi layered होती है, कई लेयर की, कई लेयर से सेल्स होंगी, ठीक है। जैसे कि स्किन, स्किन जो हमारी है ये कंपाउंड एपिथेलियल का एग्जांपल है और इनका फंक्शन क्या होता है, प्रोटेक्शन। जैसे स्किन जो होती है हमारी प्रोटेक्शन करती है, ठीक है। अब जो सिंपल एपिथेलियल है इसके बारे में ज्यादा पढ़ना है, कंपाउंड में सिर्फ इतना ही आपको पढ़ना था, ठीक। सिंपल एपिथेलियल थोड़ा बड़ा है। तो सिंपल एपिथेलियल में तीन तरह की सेल्स पाई जाती हैं, पहला स्क्वैमस, दूसरा क्यूबाइडल, तीसरा कॉलमनर, ठीक है। अब कोई आपसे पूछे कि स्क्वैमस में कितनी लेयर होंगी सेल्स की, तो स्क्वैमस क्योंकि सिंपल का पार्ट है तो एक ही लेयर होगी, क्यूबाइडल में एक लेयर होगी सेल की, कॉलमनर में भी एक ही लेयर होगी, ठीक है। तो मतलब जो सिंपल सेल्स हैं, मतलब सिंपल एपिथेलियल टिश्यू होंगी, उसमें हमेशा स्क्वैमस हो, क्यूबाइडल हो, कॉलमनर हो, चाहे जो हो, हमेशा एक ही लेयर होगी सेल की, ठीक। तो अब आते हैं एक एक करके तीनों पढ़ते हैं। पहला है स्क्वैमस एपिथेलियल। स्क्वैमस एपिथेलियल में फ्लैट और इरेगुलर सेल्स पाई जाती हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दे फॉर्म्स डिफ्यूजन बाउंड्री, ये डिफ्यूजन के बाउंड्री को फॉर्म करती हैं। जैसे कि walls of blood vessel, blood vessel की वॉल और एल्वियोलाई। एल्वियोलाई में आपको पता है कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का डिफ्यूजन होता है, तो यहाँ पे डिफ्यूजन हो रहा है तो स्क्वैमस एपिथेलियल पाई जाएगी, ठीक है। तो ये जो याद रखिएगा इसका फंक्शन फॉर्म्स डिफ्यूजन बाउंड्री, ठीक। दूसरा है क्यूबाइडल। क्यूबाइडल सेल्स कहाँ जाएंगी? Seen in duct of gland, tubes of nephron, nephron के ट्यूब्स में और ग्लैंड्स के डक्ट में देखी जाती हैं क्यूबाइडल सेल्स। फंक्शन क्या होता है? सिक्रीशन एंड एब्जॉर्प्शन। सिक्रीशन और एब्जॉर्प्शन का फंक्शन होता है, ये ध्यान रखिएगा।
जो ये ट्यूब्स ऑफ नेफ्रॉन है, अगर आपने नेफ्रॉन स्ट्रक्चर पढ़ा होगा तो उसमें दो ट्यूब पाई जाती हैं, पीसीटी और डीसीटी, उन्हीं की बात हो रही है, ठीक है। यहाँ पे कॉलमनर, कॉलमनर सेल्स में क्या होती है, कॉलम मतलब होता है खंभे की तरह की सेल्स। इसमें क्या होता है, न्यूक्लियस इज एट बेस, जो न्यूक्लियस होता है वो खंभे के एकदम बेस में यानी आखिरी में होता है, ठीक। Seen in living lining of stomach and intestine, ये कहाँ देखने आएंगी, स्टमक और इंटेस्टाइन की लाइनिंग पे देखी जाएंगी। फंक्शन इनका भी सिक्रीशन और एब्जॉर्प्शन का ही होगा, ठीक। तो ये तीन सेल्स हैं, इनका फंक्शन जरूर याद रखिएगा और एग्जाम्पल याद रखिएगा, ठीक। अब एपिथेलियल में ही एक और चीज ध्यान रखनी है, वह है ये, ठीक, ये पार्ट। अगर कॉलमनर या क्यूबाइडल सेल्स हैं, ठीक है, कॉलमनर के या क्यूबाइडल सेल्स हैं, इफ हैव सीलिया, अगर इन दोनों के पास सीलिया है तो हम इनको बोल देंगे सीलिएटेड एपिथेलियम। तो ये कोई नई चीज नहीं है, सीलिएटेड एपिथेलियम क्या है, कोई भी कॉलमनर या क्यूबाइडल सेल जिसपे सीलिया पाया जाएगा, ठीक। तो columnar and cuboidal cells if have cilia are called ciliated epithelium, ठीक। एग्जाम्पल है ब्रोंक्यूल्स एंड फेलोपियन ट्यूब, ये दोनों एग्जाम्पल NEET में पूछे गए थे, ठीक, तो दोनों ध्यान रखिएगा। अब वही कॉलमनर और क्यूबाइडल एपिथेलियम में अगर ये स्पेशलाइज्ड हो जाती है सिक्रीशन, सिक्रीशन करने में स्पेशलाइज्ड हो जाती है, ठीक है, तो इनको हम ग्लैंडुलर एपिथेलियम कह देंगे, ठीक। अब ग्लैंडुलर एपिथेलियम का, अ, थोड़ा सा डिवीजन है, जैसे कि अगर सेल की बात करें तो ये यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर हो सकती है। यूनिसेलुलर का एग्जांपल है goblet cells of alimentary canal. Alimentary canal में गॉबलेट सेल्स पाई जाती है जो कि म्यूकस सिक्रेट करती है, वो यूनिसेलुलर ग्लैंडुलर एपिथेलियम है, ठीक। सेलिवरी ग्लैंड जो है जिसमें सलाइवा सिक्रेट होता है, जो हमारे मुंह में होता है, वो मल्टीसेलुलर ग्लैंडुलर एपिथेलियम है। फिर इसी ग्लैंडुलर एपिथेलियम का दो और डिवीजन है, एक तो एक्सोक्राइन है और दूसरा एंडोक्राइन ग्लैंड। एक्सोक्राइन ग्लैंड क्या होते हैं, हैव डक्ट, इनके पास डक्ट होता है, डक्ट मतलब नली, ठीक है, इनकी अपनी पाइप होती है एक। एग्जाम्पल है म्यूकस, सलाइवा, मिल्क, ये सब एक्सोक्राइन है। एंडोक्राइन डक्ट्स डक्ट्स होते हैं और इनका जो सिक्रीशन होता है उसको हार्मोन कहा जाता है, ठीक। तो ग्लैंडुलर एपिथेलियम एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन के रूप में भी मतलब हम इसको डिवाइड कर सकते हैं, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा कि सीलिएटेड एपिथेलियम और ग्लैंडुलर एपिथेलियम वो कोई नई एपिथेलियम नहीं है, ये कॉलमनर या क्यूबाइडल ही है। बस अगर इनमें सीलिया होगा तो सीलिएटेड कहेंगे, अगर ये सिक्रीशन करने में स्पेशलाइज्ड हो जाएंगी तो इन्हें ग्लैंडुलर कहा जाएगा, ठीक। तो ये हो गया एपिथेलियल टिश्यू, बस खत्म, ठीक। अब आते हैं कनेक्टिव टिश्यूज पे। जैसे कि नाम बता रहा कनेक्टिव मतलब कनेक्ट करना, तो connective tissue are connective tissue except blood secrete collagen and elastin fibre. Blood को छोड़ दे तो बाकी जितने भी कनेक्टिव टिश्यू हैं वो कोलेजन और इलास्टिन फाइबर सिक्रीट करते हैं, ठीक। अब कनेक्टिव, अ, टिश्यू तीन तरह के, लूज, डेंस और स्पेशलाइज्ड। जो लूज होते हैं इनका एग्जांपल है एरियोलर टिश्यू जो कि स्किन के नीचे पाया जाता है। एडिपोज टिश्यू ये भी स्किन के नीचे पाया जाता है। अब एडिपोज टिश्यू जो है वो स्टोर करता है फैट को, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। लूज, अ, मतलब ये पूछा गया था NEET में कि एडिपोज टिश्यू किस टाइप का है, तो लूज कनेक्टिव टिश्यू है जो कि फैट स्टोर करता है, ठीक, ये ध्यान रखिएगा।
फिर डेंस जो होते हैं इनमें दो तरह के होते हैं, डेंस रेगुलर और डेंस इरेगुलर। डेंस रेगुलर का जो एग्जाम्पल है वो है टेंडन और लिगामेंट। टेंडन और लिगामेंट जो है डेंस रेगुलर के एग्जाम्पल है। इरेगुलर के जो एग्जाम्पल है वो skin, present in skin, skin में होता है, ठीक। तो डेंस में रेगुलर इरेगुलर दोनों ध्यान रखिएगा, और रेगुलर में एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, टेंडन और लिगामेंट ध्यान रखिएगा, ठीक। फिर आते हैं स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू। स्पेशलाइज्ड में तीन आते हैं, कार्टिलेज, बोन और ब्लड, ठीक। कार्टिलेज की जो सेल्स होती हैं उनको कॉन्ड्रोसाइट्स कहा जाता है, इनका एक स्पेशल नाम है, जैसे, ठीक है, जैसे आरबीसी एक सेल का नाम है, वैसे ही जो कार्टिलेज होती है उनकी सेल्स जो होती हैं वो कॉन्ड्रोसाइट्स कहा जाता है उनको। जो बोन होती है उनकी सेल्स जो होती हैं उनको ऑस्टियोसाइट्स कहा जाता है। प्रेजेंट इन ल्यूकिनी, ल्यूकिनी नाम का एक स्पेस होता है, उसी में बोन की सेल्स प्रेजेंट होती हैं, ठीक। फिर आता है ब्लड। ब्लड एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, फ्लूइड मतलब, अम, लिक्विड, ठीक। तो ब्लड एक लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू है जो कि ट्रांसपोर्ट करता है सब्सटेंस को। यहाँ सब्सटेंस क्या हो जाएगा, जैसे ऑक्सीजन ब्लड ट्रांसपोर्ट करता है, कार्बन डाइऑक्साइड भी ब्लड ही ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक। तो ये सारी चीजें ट्रांसपोर्ट करता है। तो ये हो गया कनेक्टिव टिश्यू, छोटा टॉपिक था, कुछ खास बड़ा नहीं है, ठीक। फिर आते हैं तीसरे नंबर पे जो कि मस्कुलर टिश्यू या कह लीजिए मसल टिश्यू, ठीक। मसल टिश्यू में तीन है, skeleton, skeletal muscle tissue, smooth muscle tissue और, अ, कार्डियक मसल्स, ठीक है। स्केलेटल मसल जो होती है वो अटैच टू बोन्स, जो बोन से मसल अटैच होती है वो स्केलेटल मसल होती है। एग्जाम्पल जो बाइसेप होती है, जो जिम में जाके आप बनाते हैं बाइसेप्स, वो स्केलेटल मसल होती है। दूसरा है smooth muscles. Smooth muscle are involuntary. Involuntary मतलब हमारे कंट्रोल में नहीं रहती। जैसे कि, अ, हमारे जो पेट की सेल्स है, पेट की जो मतलब वो है मसल है, जो पेट में मसल है वो हमारे अकॉर्डिंग नहीं चलती है, वो जिस, जिस हिसाब से खाना जाएगा उस हिसाब से काम करेगी, ठीक। तो वो एक स्मूथ मसल है। और example walls of, walls of internal organ, जैसे कि स्टमक की, इंटेस्टाइन की, ब्लड वेसल की, इनकी जो मसल्स हैं वो सारी स्मूथ मसल्स हैं, ठीक। तीसरा है कार्डियक। कार्डियक मसल जो होती है ओनली प्रेजेंट इन हार्ट, सिर्फ हार्ट में पाई जाएँगी। Cells are fused to each other, जो इनकी सेल्स होती हैं एक दूसरे में फ्यूज होती हैं और इन पे इंटरकैलेटेड डिस्क, डिस्क पाई जाती है जो कि कम्युनिकेशन करती है, ठीक। इंटरकैलेटेड डिस्क नाम की एक चीज पाई जाती है जो कि कम्युनिकेशन करती है, ठीक। कम्युनिकेशन मतलब एक दूसरे से बातचीत करना, सेल का एक दूसरे से बातचीत करना कम्युनिकेशन कहलाता है, ठीक। तो ये था मसल टिश्यू, छोटा सा पार्ट है, कुछ खास है नहीं इसमें। फिर आते हैं न्यूरल टिश्यू। न्यूरल टिश्यू और भी छोटा है। न्यूरल टिश्यू का एग्जाम्पल है न्यूरॉन। इसमें दो पार्ट हैं, एक तो न्यूरॉन पाया जाएगा, दूसरा है न्यूरोग्लियल सेल्स पाई जाएँगी। न्यूरोग्लियल सेल्स जो है पचास परसेंट बनाती है न्यूरल टिश्यू का, ठीक। और ये इनका काम क्या होता है, प्रोटेक्ट एंड सपोर्ट न्यूरॉन। ये न्यूरॉन को प्रोटेक्ट करती हैं और सपोर्ट करती हैं, ठीक। अब आते हैं नीचे और पढ़ते हैं थोड़ा सा जंक्शंस के बारे में।
तो जंक्शन तीन तरह के होते हैं, टाइट जंक्शन, एधरिंग जंक्शन और गैप जंक्शन। यहाँ पे मैंने जे एन लिखा है जो कि जंक्शन का शॉर्ट है, ठीक है। टाइट जंक्शन क्या, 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 काम क्या होता है? Stop leaking of substances, substance को लीक करने से रोकना। Adhering junction cementing cells, cells को सीमेंट करना मतलब एक दूसरे में जोड़ के रखना। Gap junction connecting cytoplasm for cells for interactions, जो, अ, गैप जंक्शन होता है वो स-, मतलब साइटोप्लाज्म को कनेक्ट कर देता है, जिससे सेल का कम्युनिकेशन हो पाता है, इंटरेक्शन हो पाता है, ठीक है। तो ये तीन तरह के जंक्शन NCERT में दिए गए हैं, ये भी ध्यान रखने हैं। तो ये हो गया हमारा टिश्यू वाला पार्ट। तो बेसिकली ये पार्ट जो है वही जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो यही पार्ट है, ठीक है, क्योंकि बाकी जो पार्ट जो है उनमें NEET में काफी कम क्वेश्चन आते हैं। बाकी boards में, boards के लिए तो बाकी सारे पार्ट भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो NEET के लिए इंपॉर्टेंट है वो ये वाला पार्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब बाकी हमें तीन ऑर्गन्स के बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो इसको मैं चेंज करता हूँ और सबसे पहले हम पढ़ेंगे अर्थवॉर्म के बारे में। <coughs> तो ये है अर्थवॉर्म वाला पार्ट, दिख रहा होगा उम्मीद करते हैं। अभी मैं जूम करूंगा पढ़ाते समय, ठीक है। तो ये अर्थवॉर्म वाला पार्ट है और तीनों ऑर्गन्स के बारे में पढ़ना है, शुरुआत यहीं से करेंगे हम। तो थोड़ा जूम कर देते हैं। अच्छा, मैंने अलग अलग कर दिया, मॉर्फोलॉजी यहाँ पे, एनाटॉमी यहाँ पे। मॉर्फोलॉजी का ये इतना पार्ट, एनाटॉमी थोड़ा बड़ा है तो ये इतना पार्ट, ठीक। तो शुरुआत करते हैं मॉर्फोलॉजी से। अब दिख रहा होगा अच्छे से। अर्थवॉर्म जो होता है, कॉमन इंडियन अर्थवॉर्म दो होते हैं, फेरेटिमा और लुम्ब्रिकस। ये दोनों साइंटिफिक नेम है, याद रखिएगा, ठीक है। अब मॉर्फोलॉजी, अच्छा साइंटिफिक नेम को हमेशा अंडरलाइन करना चाहिए ना, तो कर देते हैं, ठीक है, कर देते हैं, चलो ठीक है। अब अर्थवॉर्म दो होते हैं, फेरेटिमा, लुम्ब्रिकस, दो कॉमन इंडियन अर्थवॉर्म। अब शुरुआत करते हैं मॉर्फोलॉजी से। मॉर्फोलॉजी मतलब एक्सटर्नल करेक्टर जो भी बाहर से देखने में, देखने को मिल जाए। इनकी जो फीकल डिपॉजिट होती है उसको वर्म कास्टिंग कहा जाता है, ठीक है। फीकल डिपॉजिट मतलब जो ये वेस्ट प्रोडक्ट निकालते हैं, ठीक, तो उसको कहते हैं वर्म कास्टिंग। टोटल 100 से 120 मेटामेयर्स पाए जाते हैं। सेगमेंटेशन होता है ना, तो इसमें मेटामेयर पाए जाते हैं, ठीक है। माउथ की इनकी कवरिंग जो होती है उसको प्रोस्टोमियम कहा जाता है, जबकि जो फर्स्ट सेगमेंट होता है उसको पेरिस्टोमियम कहा जाता है। जस्ट एक दूसरे के ब-, बगल बगल मैंने लिख दिया है क्योंकि, अ, कंफ्यूजन कभी कभी हो जाता है। तो प्रोस्टोमियम क्या है, माउथ की कवरिंग है, जबकि पेरिस्टोमियम क्या है, फर्स्ट सेगमेंट है, पहला सेगमेंट जो होता है उसको पेरिस्टोमियम कहते हैं। फिर क्लाइटेलम इनमें पाया जाता है। क्लाइटेलम किसमें होता है, 14 से सेगमेंट, अ, 14 से 16 सेगमेंट में, 14 से 16 सेगमेंट में क्लाइटेलम पाया जाता है, ठीक। स्पर्मेथिकल अपर्चर पाया जाता है जो कि, अ, जो कि फिफ्थ से नाइन्थ सेगमेंट में होता है। चार पेयर स्पर्मेथिकल अपर्चर होते हैं और इनका काम क्या होता है? रिसीव एंड स्टोर स्पर्मेटोजोआ। ये स्पर्मेटोजोआ को रिसीव करते हैं और स्टोर करते हैं। स्पर्मेटोजोआ मतलब स्पर्म, ठीक है, बेसिकली स्पर्म को रिसीव करते हैं, स्टोर करते हैं, ठीक। अब फीमेल जेनाइटल पोर जो होता है वो एक होता है, सिंगल होता है, जो कि 14 सेगमेंट में पाया जाता है, जबकि मेल जेनाइटल पोर जो होता है वो दो होते हैं, जो कि एटीन्थ सेगमेंट में पाए जाते हैं, ठीक। और नीचे आते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सीटी। सीटी जो होते हैं वो एस शेप के स्ट्रक्चर होते हैं जो कि लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। सीटी जो होते हैं वो सारे सेगमेंट में होते हैं एक्सेप्ट किसमें, प्रेजेंट इन ऑल सेगमेंट, सब में होते हैं, लेकिन एक्सेप्ट किसमें, फर्स्ट सेगमेंट में नहीं होंगे, आखिरी सेगमेंट में नहीं होंगे, और क्लाइटेलर रीजन यानी जो 14 से 16 में क्लाइटेलम था इस रीजन में नहीं होंगे, ठीक है। तो सीटी याद रखिएगा किसमें किसमें नहीं होगा, पहले में, आखिरी में और क्लाइटेलर रीजन में, ठीक, 14 से 16 वाले में। तो ये हो गया पार्ट मॉर्फोलॉजी का। अब आते हैं एनाटॉमी पे। तो एनाटॉमी में सबसे पहले आते हैं कि अगर अर्थवॉर्म को आप काटेंगे तो कितनी लेयर देखने को मिलेगी। तो अगर आप अर्थवॉर्म को काट देते हैं बीच से तो आपको चार लेयर देखने को मिलेगी। सबसे ऊपर क्यूटिकल देखने को मिलेगी। क्यूटिकल एक ऐसी लेयर है जो अर्थवॉर्म को गीला रखती है, ठीक है, वाटर को, वाटर के लॉस को रोकती है, ठीक। तो सबसे ऊपर क्यूटिकल देखने को मिलेगी, उसके नीचे एपिडर्मिस, फिर दो लेयर देखने को मिलेगी जो कि कहते हैं मसल लेयर, दो होती हैं, ठीक, मैंने यहाँ ब्रैकेट में लिख दिया। और एकदम आखिरी में आपको सीलोमिक एपिथेलियम देखने को मिलेगी, ठीक। तो ये चार लेयर आपको अर्थवॉर्म को काटने पे नजर आएगी, ठीक। अब बेसिक चीजें पढ़ लेते हैं, जैसे माउथ जो होता है वो फर्स्ट से थर्ड सेगमेंट तक होता है, इसोफेगस पांच से सात सेगमेंट तक, गिजार्ड जो होता है आठ से नौ सेगमेंट, स्टमक जो होता है नौ से चौदह सेगमेंट, ठीक। तो ये सारे पार्ट जो है सेगमेंट्स आपको ध्यान में रखना है, थोड़ा एग्जाम में कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं। फिर जो स्टमक होता है नौ से चौदह सेगमेंट में, इसमें कैल्सीफेरस ग्लैंड पाए जाते हैं। अब कैल्सीफेरस ग्लैंड क्या होते हैं, ये न्यूट्रलाइज करते हैं ह्यूमिक एसिड को। ह्यूमिक एसिड जो पत्तियां खाते हैं अर्थवॉर्म उनमें होता है, या फिर जो मिट्टी खाते हैं उसमें ह्यूमस होता है। तो ह्यूमस में ह्यूमिक एसिड होता है और ह्यूमिक एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए कैल्सीफेरस ग्लैंड्स काम आते हैं, ठीक। तो स्टमक में कैल्सीफेरस ग्लैंड होते हैं। इंटेस्टाइन जो होती है वो पाँच पंद्रहवें से आखिरी सेगमेंट तक यानी फिफ्टीन से लास्ट सेगमेंट तक होती है, और इंटेस्टाइनल सीकी जो होती है वो ट्वेंटी सिक्स सेगमेंट में पाई जाती है, ठीक। फिर आता है टिफ्लोसोल। टिफ्लोसोल जो होता है internal fold of dorsal wall, जो अर्थवॉर्म की डोर्सल वॉल होती है वो अंदर की तरफ फोल्ड रहती है, उसी को हम टिफ्लोसोल कहते हैं, ठीक। इनमें क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया सर्कुलेटरी सिस्टम। अब आते हैं एक्सक्रीशन में। एक्सक्रीशन जो होता है अर्थवॉर्म में नेफ्रीडिया के द्वारा होता है। अब नेफ्रीडिया यहाँ पे तीन तरह के बताए गए हैं, पहला है सेप्टल, दूसरा है इंटेग्यूमेंट्री, तीसरा फेरेंजियल। जो सेप्टल होता है वो पंद्रह से लेकर आखिरी सेगमेंट तक होता है, इंटेगुमेंट्री तीन से लेकर आखिरी सेगमेंट तक, और फेरेंजियल होता है वो थ्री पेयर्ड टफ्ट, टफ्ट मतलब एक गुच्छे के फॉर्म में तीन पेयर में होता है, ठीक है, चौथे, पांचवें और छठवें सेगमेंट में तीन पेयर, एक एक पेयर तीनों में, ठीक। तो फेरेंजियल तो आसान है, सेप्टल याद रखिएगा पंद्रह से आखिरी सेगमेंट तक, on intersegmental septa, intersegmental septa पर पाया जाता है, ठीक।
और इंटर इंटेग्यूमेंट्री जो होता है तीन से आखिरी सेगमेंट तक attach to body wall, body wall में अटैच होता है, ठीक है, अर्थवर्म की बॉडी वॉल में अटैच होता है। तो ये तीन तरह के नेफ्रिडिया आपको ध्यान में रखने हैं इनमें। फिर आते हैं नीचे, नर्वस सिस्टम जो होता है वो गैंग्लिया के द्वारा किया जाता है। जो गैंग्लिया होता है वही बेसिकली नर्वस सिस्टम होता है। इसमें नर्व कॉर्ड होती है जो कि बाइफर्केट करती है थर्ड और फोर्थ सेगमेंट में, ठीक है। तो किस, अ, सेगमेंट बाइफर्केट मतलब होता है, अ, मतलब रास्ता बदल देना, जैसे एक अकेली थी ये फिर दो हो गई, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये एक अकेली थी दो हो गई, इसको कहते हैं बाइफर्केट कर जाना, ठीक है। इस, तो नर्व कॉर्ड जो होता है वो बाइफर्केट कर जाती है थर्ड और फोर्थ सेगमेंट में, टूट जाती है, ठीक। नर्व, नर्व रिंग जो होती है वो नर्व कॉर्ड और सेरिब्रल गैंग्लिया मिला के बनती है, ठीक। नर्व रिंग इनके, इनमें बनी रहती है, तो उसको बताया गया है। फिर अर्थवर्म जो होते हैं वो हर्माफ्रोडाइट होते हैं। हर्माफ्रोडाइट मतलब बाइसेक्सुअल, यानी मेल और फीमेल दोनों एक ही में होगा। इनमें जो टेस्टिस होता है वो दो पेयर होता है, टेंथ, टेंथ में एक पेयर और इलेवेंथ सेगमेंट में एक पेयर, ठीक। दो पेयर यानी टोटल चार टेस्टिस होते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक। अब जो फीमेल कुकून बनाती है, ठीक है, वैसे फीमेल मेल एक ही में होता है, तो जो कुकून बनता है वो क्ला-, क्लाइटेलम वाले रीजन में बनता है, वहीं से क्लाइटेलम वाले रीजन से निकलता है। अब दो से बीस कुकून निकलते हैं, ठीक है, अ, सॉरी दो से बीस बेबी निकलते हैं हर एक कुकून पे, पर कुकून यहाँ पे, ठीक है। ये जो लाइन है वो पर कुकून के लिए, तो two to twenty babies per cocoon, average चार बेबी निकलता है, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा, हर एक कुकून में लगभग दो से बीस बेबी निकलते हैं, लेकिन एवरेज जो होता है वो चार का होता है, यानी चार बेबी पर कुकून का एवरेज होता है। फिर आते हैं एक वर्ड आखिरी में NCERT ने दिया है, वर्मी कंपोस्टिंग। वर्मी कंपोस्टिंग क्या होती है? Process of increasing fertility by earthworm. Earthworm जो होता है वो फर्टिलिटी, आपको पता है फार्मर का फ्रेंड कहलाता है, क्योंकि वो, अ, फर्टिलिटी को बढ़ाता है। फर्टिलिटी मतलब उपजाऊ जो होती है जमीन, उसको उपजाऊ करता है, तो इसी वजह से उसको कहते हैं फार्मर का फ्रेंड। और इसके लिए वर्ड, अ, वर्ड जो यूज होता है वो होता है वर्मी कंपोस्टिंग, ठीक है। तो vermi composting is process of increasing, ये इंक्रीजिंग लिखा हुआ है, फर्टिलिटी बाय अर्थवर्म, ठीक। तो ये बेसिकली वो पूरा पार्ट हो गया अर्थवर्म का जो आपको पढ़ना था, ठीक, मॉर्फोलॉजी एनाटॉमी वाला। अब बात यह है कि इसमें मैंने ऐसा नहीं कि हर एक पॉइंट इंक्लूड किया, लेकिन इतना इंक्लूड किया है कि आप इसको पढ़ के आसानी से पास हो सकते हैं, ठीक है। बेसिक क्वेश्चन जो है अर्थवर्म के आते हैं, बेसिक या एडवांस जो भी क्वेश्चन आते हैं सारे आप कर सकते हैं, क्योंकि ये सारे फैक्ट हैं, ठीक है। इनमें कहीं दिमाग नहीं लगाना आपको, बस डायरेक्ट रटना है थोड़ा बहुत, ठीक है। थोड़ा बहुत दिमाग लगा के कैसे भी करके रट लीजिए बस, ठीक। और बेस जो ब्लैक कलर में, जैसे मैंने कैल्सीफेरस ग्लैंड दिखाया है, वर्मी कंपोस्टिंग, कुकून के बारे में बताया है, जो ब्लैक कलर में लिखा है, सेप्टल, इंटेग्यूमेंट्री, फेरेंजियल, ठीक है, ये चीजें जो है थोड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनको जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये हो गया पार्ट अर्थवर्म का। अब पहले फ्रॉग पढ़ते हैं और आखिरी में हम पढ़ेंगे कॉकरोच, और ये मैं बताऊंगा बाद में आपको कि हम आखिरी में क्यों पढ़ेंगे कॉकरोच, ठीक है। तो फ्रॉग में मॉर्फोलॉजी ये वाला पार्ट है, एनाटॉमी का ये वाला पार्ट है। शुरुआत करेंगे हम मॉर्फोलॉजी से।
हाँ, अब आपको दिख रहा होगा सही से। तो मार, हाँ, जो फ्रॉग होता है उसको राना टिग्रीना कहते हैं। अंडरलाइन नहीं किया मैंने फिर, ठीक है, सेपरेटली अंडरलाइन किया जाता है, रोल रोल पढ़े होंगे आप। तो फ्रॉग जो होता है उसको राना टिग्रीना कहते हैं। शो कैमोफ्लॉज, कैमोफ्लॉज क्या होता है? छुपने की ताकत। जैसे ये पिंक कलर का पेन है, जो फ्रॉग होगा वो पिंक कलर का हो जाएगा, तो ये पेन, पेन में अपने आप को छुपा लेगा, क्योंकि दोनों कलर सेम है। तो जो फ्रॉग को खाते हैं, जैसे स्नेक फ्रॉग को खाता है, वो देख नहीं पाएगा, ठीक है। तो ये अपना रंग बदल के छुपा लेते हैं अपने आप को, इसे कहते हैं कैमोफ्लॉज, ठीक है। फ्रॉग में देखने, गिरगिट में आप बहुत ज्यादा देखते हैं इस चीज को, ठीक है, कैमोफ्लॉज का पावर, ठीक। तो फिर, अ, ये फ्रॉग जो होते हैं कैमोफ्लॉज तो करते हैं। मॉर्फोलॉजी पे आते हैं। Skin is slippery due to mucus, mucus. अगर फ्रॉग अगर, अगर मान लीजिए अभी कभी आपने पकड़ा हो बाई चांस, तो आप देखेंगे बहुत ही ज्यादा स्लिप करती है स्किन उसकी, क्योंकि उसमें म्यूकस लगा होता है, ठीक है। म्यूकस जो स्लिपरी सब्सटेंस होता है। नेवर ड्रिंक वाटर, कभी भी पानी मुंह से नहीं पीते, absorb it from skin, skin से एब्जॉर्ब कर लेते हैं। बॉडी में दो पार्ट होता है, हेड होता है, ट्रंक होते हैं, गला नहीं होता, नेक नहीं होती, ठीक है, यह ध्यान रखिएगा। फिर हम्म, एक second, eyes have nictitating membrane. Eyes जो होते हैं उनमें निक्शिएटिंग मेम्ब्रेन पाई जाती है। ये जो मेम्ब्रेन होती है प्रोटेक्ट आईज फ्रॉम वाटर। ये वाटर में जो भी चीजें गंद, मतलब वाटर जनरली गंदा होता है ना, तालाब वालाब में रहते हैं फ्रॉग, तो उससे आंखों को बचाती है, ठीक है। तो निकिशिएटिंग मेम्ब्रेन पहले हम लोग में थी, लेकिन हम लोग में, अ, वेस्टिजियल ऑर्गन अब इसको माना जाता है। वेस्टिजियल मतलब जो ऑर्गन खत्म हो रहे हैं, ठीक। तो ये हम, हम लोग में बहुत ही छोटी सी बची हुई है। जब आप आंख अच्छे से देखते हैं ध्यान से तो, अ, पिंक कलर की एक ची-, मतलब लेयर टाइप की दिखाई देती है एकदम किनारे आंख में, तो वही है निकिशिएटिंग मेम्ब्रेन। तो इनमें निकिशिएटिंग मेम्ब्रेन पाई जाती है क्योंकि ये पानी में रहते हैं, प्रोटेक्ट आइज फ्रॉम वाटर। हम पानी से बाहर आ गए इसी वजह से हमारे अंदर नहीं पाई जाती निकिशिएटिंग मेम्ब्रेन, ठीक है। बहुत ज्यादा, मतलब बहुत कम पाई जाती है, बहुत ही थोड़ी सी, इसी वजह से हम इसको वेस्टिजियल बोलते हैं हमारे में, हमारे केस में। अब इनमें हिंड लिम्ब में पांच डिजिट होते हैं, पांच डिजिट मतलब पांच उंगलियां, ठीक है। हाइंड लिम्ब मतलब पीछे वाले पैर, पीछे वाले पैर में पांच उंगलियां होती हैं, फोर लिम्ब यानी आगे वाले पैर में चार लिम्ब, अ, उंगलियां होती हैं, ठीक। अब जो मेल फ्रॉग होता है इसकी पहचान होती है, पहली बात तो इसमें साउंड प्रोड्यूसिंग वोकल सैक्स होता है, यानी जो टर टर की आवाज होती है वो मेल फ्रॉग निकालता है। फीमेल फ्रॉग ऐसी बहुत कम है जिनमें वोकल सैक्स होते हैं, ठीक है। तो मतलब ज्यादातर फीमेल फ्रॉग बोल ही नहीं पाती बेसिकली, आप ये कह सकते हैं, ठीक। तो मेल फ्रॉग की एक पहचान हो गई, वोकल सैक पाए जाएंगे। दूसरी चीज copulatory, uh, pad on first digit of fore limb. जो फोर लिम्ब है इसमें चार डिजिट है, चार उंगलियां हैं, उसमें से पहली उंगली जो होगी उस पर कॉपुलेटरी पैड पाया जाएगा, ठीक। तो ये दोनों, अ, पहचान है मेल फ्रॉग की, बहुत अच्छे से याद रखिएगा। इनमें वेब्ड फीट पाए जाते हैं, मतलब जालीदार फीट पाए जाते हैं जो कि स्विमिंग में हेल्प करते हैं, ठीक। तो ये हो गया मॉर्फोलॉजी। अब आते हैं एनाटॉमी पे।
तो एनाटॉमी शुरू करते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम से। डाइजेस्टिव सिस्टम में दो पार्ट बहुत ही ज़्यादा सिमिलर है। एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि जो एनाटॉमी है फ्रॉग की बहुत ही ज़्यादा सिमिलर है ह्यूमन से। इसी वजह से जो एमबीबीएस लोग करते हैं तो उनमें उनको फ्रॉग काफ़ी ज़्यादा दिया जाता है काटने को और देखने के लिए, ठीक है। तो वैसे मुझे ये पता नहीं है, लेकिन बेसिकली लोग बताते हैं कि उनको दिया जाता है, ठीक है। तो एनाटॉमी ऐसा है कि बहुत ही ज़्यादा फ्रॉग का ह्यूमन से सिमिलर है। तो आप बेसिकली ये कह सकते हैं कि आप ह्यूमन का ही अगर आप एनाटॉमी पढ़ते हैं, ह्यूमन का डाइजेस्टिव सिस्टम, ह्यूमन का रेस्पिरेटरी सिस्टम, तो आप फ्रॉग का जानते हैं, ठीक है। तो कुछ ही डिफरेंस है, बाकी सब सेम है। जैसे यहाँ पे डाइजेस्टिव सिस्टम में दो पार्ट है, एलिमेंट्री कैनाल और डाइजेस्टिव ग्लैंड, दोनों पार्ट हमारे अंदर भी पाए जाते हैं ह्यूमन के अंदर, ठीक। तो हम शुरू करते हैं अब इसको पढ़ना। तो डाइजेस्टिव सिस्टम में दो पार्ट, एलिमेंट्री कैनाल और डाइजेस्टिव ग्लैंड। एलिमेंट्री कैनाल जो होती है वो छोटी होती है, शॉर्ट क्यों होती है? क्योंकि ये कार्निवोरस है। कार्निवोरस जो सब होते हैं, मांसाहारी जिसे कहा जाता है, मांसाहारी जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनकी एलिमेंट्री कैनाल छोटी होती है और डाइजेस्टिव ग्लैंड्स पाए जाते हैं। डाइजेस्टिव ग्लैंड जैसे लीवर हो गया, पैंक्रियाज हो गया, ये सारे, ठीक है। टंग जो होती है इनकी बाइलोब्ड होती है, बाइलोब मतलब दो लोब होते हैं, ठीक। रेस्पिरेशन की बात करें तो लैंड पे जो रेस्पिरेशन है वो तीन चीजों से हो सकता है, बकल कैविटी से, स्किन से और लंग्स से। लंग्स से जो रेस्पिरेशन होता है इसको हम कहते हैं क्यूटेनियस। अरे यार गलती कर दी, सॉरी, यहाँ पे मैंने गलत लिख दिया है, यहाँ पे पल्मोनरी होगा। लंग्स से जो रेस्पिरेशन होता है वो होता है पल्मोनरी, ठीक है। थोड़ा गंदा हो गया, चलिए ठीक है, अच्छा है, ठीक है। तो लंग्स से जो रेस्पिरेशन होता है इसको हम पल्मोनरी कहते हैं, पल्मोनरी रेस्पिरेशन, ठीक है। तो लैंड पे तीनों रेस्पिरेशन कर सकते हैं। बक्कल कैविटी बेसिकली मुंह से, जैसे मुंह से सांस लेना, स्किन और लंग्स तीनों से हो सकता है। वाटर जो होता है उसमें सिर्फ स्किन से ये सांस लेते हैं और इसको हम क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कहते हैं, ठीक है। डिफ्यूजन के थ्रू होता है। तो रेस्पिरेशन लैंड और वाटर पे ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये एम्फीबियन है तो दोनों पे रहते हैं, लैंड पे भी रहते हैं, वाटर पे भी रहते हैं, ठीक है। अब during hibernation and aestivation skin respiration, hibernation और एस्टिवेशन में हमेशा स्किन वाला रेस्पिरेशन यानी क्यूटेनियस रेस्पिरेशन होगा, ठीक है, ये चीज ध्यान रखिएगा। हाइबरनेशन और एस्टिवेशन क्या होता है? हाइबरनेशन मतलब होता है विंटर स्लीप। विंटर में फ्रॉग क्या करते हैं, अपने आप को छुपा देते हैं बेसिकली, ठीक है। एक किसी गड्ढे को खोद लेंगे जब ज्यादा सर्दियां होंगी, काफी ज्यादा, जब सह नहीं पाएंगे ये तो एक गड्ढे पर खोद लेंगे, उसी में छुप जाएंगे। एस्टिवेशन क्या होता है? समर स्लीप। समर में जब बहुत ज्यादा गर्मी हो जाएगी जिसको वो सह नहीं पाएंगे तो वो फिर क्या करेंगे, एक गड्ढा खोद लेंगे, उसी में बैठ जाएंगे, ठीक है। तो यही होता है हाइबरनेशन एंड एस्टिवेशन। बेसिकली आप आगे चल के अच्छे से पढ़ेंगे इसको चैप्टर्स में। अब इसमें थ्री चैम्बर हार्ट होते हैं, तीन चैम्बर होता है, दो एट्रिया होते हैं, एक वेंट्रिकल होते हैं, ठीक है। फिर नीचे आते हैं, इसमें एक दो मतलब वर्ड यहाँ याद रखना है, एक तो है साइनस वेनोसस और दूसरा कॉनस एस्टेरियोसस, ये दोनों याद रखने हैं। पहला साइनस वेनोसस जो होता है वो ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर होता है, joint to right atrium, right atrium से जुड़ा होता है। और जो वेंट्रिकल होते हैं वो ओपन होते हैं यानी खुलते हैं कॉनस आर्टेरियोसस में, ठीक। तो ये दोनों वर्ड आपको ध्यान में रखना है कि साइनस वेनोसस क्या है, कॉनस आर्टेरियोसस क्या है।
फिर फ्रॉग जो होते हैं यूरो यूरियोटेलिक होते हैं, यानी यू, यूरिया सिक्रेट करते हैं। हम लोग भी यूरियोटेलिक होते हैं। तो मैंने बताया ना काफी ज्यादा चीजें फ्रॉग की हमसे सेम है, ठीक। फिर 10 पेयर्स ऑफ क्रेनियल नर्व, दर, 10 पेयर क्रेनियल नर्व पाई जाती है, अराइज फ्रॉम ब्रेन। ब्रेन से जो नर्व्स निकलती हैं यानी नस निकलती है उसको हम क्रेनियल नर्व कहते हैं, ठीक है। तो बेसिकली 10 पेयर क्रेनियल नर्व होती हैं, ब्रेन से ही निकलेंगी क्योंकि क्रेनियल वर्ड जो होता है वो ब्रेन के लिए होता है, ठीक। फिर ईयर जो होता है वो रिप्रेजेंटेड बाय टिम्पेनम। टिम्पेनम नाम का एक पर्दा और टाइप का होता है, उसी को ईयर बोल देते हैं। इनमें एक्सटर्नल कान नहीं पाया जाता, ठीक है। फिर वासा एफरेंसिया इनमें जो होता है वो 10 टू 12 इन नंबर होता है। फर्टिलाइजेशन जो होता है एक्सटर्नल होता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, फिर ठीक है। पूरे एम्फीबिया में एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, जो कि फ्रॉग भी एम्फीबिया है तो इसमें भी इंटर-, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा। अब फीमेल्स कैन ले ढाई हजार से तीन हजार, यानी 2500 से 3000 ओवा एक समय में फीमेल्स लेकर देती हैं, ठीक है। जो इनका लार्वा होता है उसको टैडपोल कहते हैं। लार्वा से एडल्ट बनने की जो प्रोसेस होती है उसको मेटामॉर्फोसिस कहते हैं, ठीक है। ये बेसिकली छोटे क्लासेस में आपको पढ़ाया जाता है। लार्वा से एडल्ट बनने की प्रोसेस को मेटामॉर्फोसिस कहा जाता है। अब इनमें एक इंपॉर्टेंट चीज है क्लोएका। क्लोएका एक कॉमन चैम्बर है फॉर एलिमेंट्री कैनाल, यूरिनरी और रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट, यानी एलिमेंट्री कैनाल भी क्लोएका में खुलती है, यूरिनरी, अ, ट्रैक्ट भी जो होता है वो भी क्लोएका में खुलता है और रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट भी क्लोएका में खुलता है, ठीक। तो ये कॉमन चैम्बर है। तो ये पूरा पार्ट हो गया आपका फ्रॉग का, ठीक। तो हमने अर्थवर्म पढ़ लिया, फ्रॉग पढ़ लिया, अब आते हैं कॉकरोच पे। ये है कॉकरोच, ठीक है। कॉकरोच के बारे में आपको कुछ बताना है, लेकिन अभी वीडियो के आखिर में बताते हैं, ठीक है। पहले पढ़ लेते हैं। और ये काफ़ी बड़ा भी हो गया है, इसी वजह से थोड़ा काफ़ी पास पास लिखना पड़ा, लेकिन अच्छा भी लग रहा है, कोई बात नहीं, ठीक। तो शुरुआत करते हैं मॉर्फोलॉजी से। तो कॉकरोच की मॉर्फोलॉजी मैंने यहाँ पे बहुत छोटा सा लिख दिया है क्योंकि जगह नहीं बची थी। जो साइज होता है इनका वन बाई फोर से थ्री इंच तक होता है। इनमें जो विंग्स होते हैं वो 4 पाए जाते हैं। अच्छा विंग्स छोड़ो, पहले यहाँ पढ़ो। साइज जो होता है एक ज-, वन बाई फोर से, अ, थ्री इंच तक होता है, ठीक है। अब इसमें स्क्लेराइट्स पाए जाते हैं जो कि हार्ड प्लेट्स होती हैं ऑन इसको एक्सोस्केलेटन। कॉकरोच में एक्सोस्केलेटन पाया जाता है, उस पर प्लेट पाई जाती है जिसको हम स्क्लेराइट कहते हैं, ठीक है। अब स्क्लेराइट दो तरह की होती हैं, जो डोर्सल साइड में पाई जाएंगे उनको टर्जाइट बोला जाएगा, जो वेंट्रल साइड में पाई जाएंगे जो उनको स्टर्नाइट बोला जाएगा, ठीक है। बेसिकली समझ लीजिए स्क्लेराइट एक कवरिंग है। अब डोर्सल यानी पीठ वाली साइड की जो कवरिंग है उसको टर्जाइट बोलते हैं, वेंट्रल यानी पेट वाली साइड की जो कवरिंग है उसको स्टर्नाइट बोलते हैं, ठीक। ये दोनों कनेक्टेड होते हैं, टर्जाइट और स्टर्नाइट का किससे, आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन, आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन से ये दोनों कनेक्टेड रहते हैं एक दूसरे से, ठीक। तो ये हो गया।
अब आगे आते हैं हेड पे। जो हेड होता है ट्रायंगुलर होता है शेप में, मतलब तिकोना होता है। Form by fusion of six segment, छह सेगमेंट फ्यूज करते हैं तो हेड बनता है, ठीक है। Mouth part, mouth part important है, चार पाए जाते हैं। लेब्रम, जिसको अपर लिप की तरह ट्रीट कर सकते हैं आप, यानी ऊपर वाला होठ। मैंडिबल्स दो पाए जाते हैं, मैक्सिली दो पाए जाते हैं, लेबियम लोअर लिप होता है, ठीक है। तो ये चारों आपको ध्यान में रखने हैं। टंग जो होती है उसको हाइपोफेरिंग्स कहते हैं, ठीक है। और जो इनका थोरैक्स होता है वो डिवाइडेड होता है प्रोथोरैक्स, मीजोथोरैक्स और मेटाथोरैक्स में, ठीक। तो थोरैक्स के तीन पार्ट हमने बना दिए। जो नेक होती है वो एक्सटेंशन से बनती है, किसके? प्रोथोरैक्स। प्रोथोरैक्स जो होता है तो वो थोड़ा एक्सटेंड होता है, यानी आगे बढ़ जाता है, उसी से नेक बन जाती है, ठीक। तो ये हो गया नेक के बारे में। अब हल्का से यहाँ पे आते हैं विंग्स पे। विंग्स जो होते हैं चार होते हैं, दो जो होते हैं वो मीजोथोरैक्स से निकलते हैं और बाकी दो जो होते हैं वो मेटाथोरैक्स से। जो मीजोथोरैक्स से निकलते हैं उसको टेगमिना कहते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। एब्डोमेन टेन सेगमेंट से मिलकर बना होता है। मेल्स जो होते हैं उनमें एनल स्टाइल होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, NEET में पूछा गया है। तो बेसिकली आप ये याद रखना कि जो मेल होता है वो स्टाइल मारता है, ठीक है। तो मेल्स जो होते हैं उनमें एनल स्टाइल पाया जाता है, ठीक। एनल सरकाई जो होता है वो टेंथ सेगमेंट में होता है, मेल फीमेल दोनों में पाया जाएगा, ठीक। अब फीमेल में क्या एक, एक इंपॉर्टेंट चीज है, सेवेंथ स्टर्नम इज बोट शेप। जो सेवेंथ स्टर्नम है वो बोट के शेप का होता है, ये चीज ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो फीमेल में seventh sternum is boat shaped, ठीक। तो ये हो गया मॉर्फोलॉजी। अब आते हैं एनाटॉमी पे। अब क्योंकि कॉकरोच बहुत बड़ा टॉपिक है तो इस वजह से मुझे सिस्टम में डिवाइड करना पड़ा, हर एक सिस्टम को अलग-अलग लिखना पड़ा, ठीक है। तो जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है इसमें एलिमेंट्री कैनाल पाई जाती है, इसमें तीन पार्ट होते हैं, फोर गट, मिड गट और हिंड गट, ठीक है। तो बेसिकली एनिमल एलिमेंट्री कैनाल को हमने डिवाइड कर दिया तीन पार्ट में। और फोर गट जो होता है उसमें क्यूटिकल की लेयर पाई जाती है, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। Crop and gizzard is present, crop और गिजार्ड पाए जाते हैं। गिजार्ड जो होता है इसमें छह टीथ पाए जाते हैं, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। हिपैटिक या फिर गैस्ट्रिक सीकी पाई जाती है on the junction of fore and mid gut, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फोर गट और मिड गट के जंक्शन पे, जंक्शन मतलब जहां पे फोर गट और मिड गट मिलते हैं वहां पे हेपेटिक या फिर गैस्ट्रिक सीकी पाई जाती है। ये रिंग से बनी होती है जो कि छह से आठ ट्यूब्यूल की रिंग होती है, छह से आठ ट्यूब होती है, उनकी रिंग होती है, उसी से ये बना होता है, ठीक है। तो ये था डाइजेस्टिव सिस्टम। फिर आते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम पे। एक्सक्रीटरी सिस्टम में माल्फीजियन ट्यूब्यूल जो होता है उससे एक्सक्रीशन होता है, रिंग ऑफ हंड्रेड टू वन हंड्रेड फिफ्टी। ये जो माल्फीजियन ट्यूब्यूल होता है ये सौ से डेढ़ सौ रिंग बनाता है, ठीक है। On the junction of mid and hind gut, अब ये ध्यान रखिएगा मिड और हाइंड गट पे ये रिंग होती है, ठीक है, माल्फीजियन ट्यूब्यूल वाली रिंग, ठीक। तो दो रिंग आपको ध्यान रखनी है, एक तो ये गैस्ट्रिक सीकी वाली और एक माल्फीजियन ट्यूब्यूल वाली, ठीक ठीक, दोनों एक के ऊपर नीचे लिख दिया मैंने, तो ध्यान रखिएगा, बगल ही बगल दोनों लिखी हुई है।
सर्कुलेटरी सिस्टम, ये आप बिना समझे मतलब अपने आप से मुश्किल है पढ़ना, इसको आप नहीं पढ़ पाएंगे, क्योंकि मतलब फिगर के थ्रू मैंने समझा दिया है ना। तो अगर आप सिर्फ, अ, pdf डाउनलोड कर लेंगे और वीडियो नहीं देखेंगे तो इसको समझने में आपको दिक्कत होगी। तो जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है उसमें हार्ट होता है जो कि फनल के शेप का होता है, फनल यही शेप, ठीक है, जो बना हुआ है इसी को फनल शेप कहते हैं। तो ये हार्ट है जो कि फनल शेप का होता है और दो छेद पाए जाते हैं, इधर भी ऑस्टिया होता है, इधर भी ऑस्टिया होता है। अब जो ब्लड होता है वो इधर से ऑस्टिया में घुसेगा, हार्ट में जाएगा, फिर इधर से दूसरे वाले ऑस्टिया से बाहर फेंक दिया जाएगा। तो ब्लड, अच्छा ब्लड आता कहाँ से है? तो साइनसेस से आता है। ये जो साइनस वर्ड है इसको ध्यान रखिएगा। साइनस जो होता है एक तरह की कैविटी होती है, मतलब बेसिकली एक कटोरा होता है, एक ऐसा कटोरा है, इसी में खूब सारे ऑर्गन्स रखे हुए हैं, उसी को कहते हैं साइनस, ठीक है। तो ब्लड जो होता है enters heart by ostia from sinus, sinus से ब्लड आएगा, ऑस्टिया के थ्रू अंदर घुसेगा and pumped back to sinus, फिर वापस इसको सब, अ, पंप किया जाएगा साइनस में वापस फिर से, ठीक है। तो ये होता है सर्कुलेटरी सिस्टम जो कि फिगर के थ्रू बहुत ज्यादा आसान हो जाता है अगर आप ध्यान रखें थोड़ा सा, ठीक है। तो क्या होता है, साइनस से ब्लड आएगा अंदर और वापस साइनस में ही चला जाएगा, यही होता है, बस आसान है। सर्कुलेटरी हो गया, रेस्पिरेटरी पे आते हैं। Respiratory system have network of trachea that opens into spiracles. Respiratory system में नेटवर्क होता है ट्रैकिया का जो कि स्पाइरिकल्स में होता है, स्पाइरिकल्स में ओपन होता है, ठीक है। स्पाइरिकल क्या होता है, 10 पेयर ऑफ स्मॉल होल, बहुत ही छोटे छोटे पेयर होते हैं, इस होल होते हैं जो कि 10 पेयर होते हैं, उसी को स्पाइरिकल्स कहते हैं, ठीक है। तो इनका बेसिकली गैसियस एक्सचेंज कोई ऑर्गन नहीं होता, जैसे लंग्स या फिर गिल्स नहीं पाए जाते हैं। सिंपल डिफ्यूजन से बाहर से इन जो छेद हैं इन्हीं के थ्रू हवा अंदर आ जाती है और इसी से चली आती है, बस ये समझ लीजिए, ठीक है। तो इसमें स्पाइरिकल्स जरूर ध्यान रखिएगा। और रेस्पिरेटरी सिस्टम में ट्रैकिया होता है बस, इसमें ना लंग्स होते हैं ना गिल्स होते हैं, ठीक। तो ये हो गया रेस्पिरेटरी सिस्टम। अब आते हैं नर्वस सिस्टम में। नर्वस सिस्टम किससे बना होता है? फ्यूज्ड गैंग्लिया से बना होता है। तीन जो, तीन गैंग्लिया थोरेक्स में पाई जाती हैं और 6 गैंग्लिया एब्डोमेन में पाया गया है, ठीक। तो टोटल 9 गैंग्लिया पाए जाते हैं, उसी से नर्वस सिस्टम बना है। ब्रेन जो होता है वो सुप्रा ओसोफेजियल गैंग्लियन से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक। तो बेसिकली याद रखिएगा जो कॉकरोच होता है उसका ब्रेन जो क्या होता है, सुप्रा ओसोफेजियल गैंग्लियन ही होता है। हर आई जो होती है, ईच आई में 2000 हेक्सागोनल ओमेटेडिया पाए जाते हैं, ठीक। हर एक में दो सौ, दो हजार यानी दोनों मिला के 4000। तो बेसिकली आप एक याद रखिएगा, ये नहीं कि दोनों याद रखने को, एक याद रखिएगा कि 2000 हर एक आई में पाए जाते हैं, ठीक। अब इनका विजन जो होता है उसको नॉक्टर्नल विजन कहते हैं। नॉक्टर्नल होता है रात वाला। रात वाला विजन कैसा होता है? मोर सेंसिटिव, इसमें सेंस बहुत ज्यादा होता है, लेकिन लेस रेजोल्यूशन, लेकिन रेजोल्यूशन कम होता है, यानी चीजें क्लियर नहीं दिखेंगी लेकिन दिखेगा सब आपको, ठीक है। जैसे बेसिकली कॉकरोच इतने दूर में देख रहा है, अब इतने दूर में कुछ भी चेंज होगा तो उसको तुरंत दिख जाएगा कि कुछ चेंज हुआ है, कोई ना कोई इधर उधर हुआ है, लेकिन ये नहीं दिखेगा उसको कि क्या चीज इधर उधर हुआ है, ठीक है। तो क्योंकि उसका रिजोल्यूशन कम है तो वो, अ, क्लियर नहीं देख पाएगा चीजों को, ठीक। तो नॉक्टर्नल विजन पाया जाता है।
ये सारे पॉइंट्स NCERT के हैं, सारे के सारे, ऐसा नहीं कि कुछ बाहर का है, ठीक है। अब आते हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम में। रिप्रोडक्टिव सिस्टम में टेस्टिस दो पाए जाते हैं, पहला चार फोर्थ सेगमेंट में, दूसरा, दूसरा सिक्स्थ एब्डोमिनल सेगमेंट में, ठीक है। ओवरी दो पाई जाएगी, दो और सिक्स एब्डोमिनल सेगमेंट में। हर ओवरी में आठ ओवरियोल्स होते हैं, ठीक, ये याद रखिएगा, आठ ओवरियोल्स होते हैं हर ओवरी में। मेल एसेसरी ग्लैंड जो होता है वो मशरूम के शेप का होता है, ये, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। Male accessory gland is mushroom shaped. अब स्पर्मेटोफोर्स क्या होते हैं? Sperm glued together in seminal vesicle. Sperm जो होते हैं वो इन दो, ए, मतलब कॉकरोच में स्पर्म जो होता है इसको ग्लू कर दिया जाता है, ग्लू मतलब एक दूसरे में चिपका दिया जाता है, उसको हम स्पर्मेटोफोर कहते हैं। कहाँ पे चिपकाया जाता है? सेमाइनल वेसिकल्स में, ठीक है। अब आखिरी पार्ट पे आते हैं जब हमारा खत्म होगा। Eggs are enclosed in ootheca. Ootheca जो होता है इसी में एग्स बंद होते हैं। एवरेज क्या होता है? नौ से दस ऊथीका, यानी एक फीमेल जो होती है वो नौ से दस ऊथीका प्रोड्यूस करती है और हर एक में, ईच में, हर एक में चौदह से सोलह एग पाए जाते हैं, ठीक। तो एवरेज फीमेल नौ से दस ऊथीका प्रोड्यूस करती है और हर एक ऊथीका में चौदह से सोलह एग पाए जाते हैं। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डेवलपमेंट इज पाउरोमेटाबोलस। अब पाउरोमेटाबोलस क्या होता है कि डेवलपमेंट एक स्पेशल टाइप का डेवलपमेंट है, इसमें तीन स्टेज होती है, एक होती है एग, दूसरा होता है निम्फ और तीसरा होता है एडल्ट। तो जो एग होते हैं वो बड़े होकर निम्फ बनाते हैं। निम्फ बेसिकली क्या होता है? बच्चे, ठीक है। तो यहाँ पे इनको निम्फ कहा जाता है, क्योंकि निम्फ इसलिए कहा जाता है कि देखने में तो काफी ज्यादा, मतलब एडल्ट के काफी ज्यादा सेम होंगे देखने में, लेकिन काफी कमी भी होगी, ठीक है, देखने में ही सेम होंगे, बाकी एडल्ट के तरह नहीं होंगे। तो जो एग्स होते हैं वो निम्फ बनाते हैं। अब निम्फ क्या करेगा? मॉल्ट करेगा। मॉल्ट मतलब होता है स्किन को छोड़ना। जैसे, अ, आपको पता है वो जो सांप होता है वो अपनी स्किन छोड़ता है, व्हाइट कलर का स्किन छोड़ता है, अगर आपने कभी देखा हो तो। वैसे ही निम्फ जो होते हैं ये मॉल्ट करते हैं, मॉल्ट थर्टीन टाइम, तेरह बार स्किन छोड़ते हैं तो ये एडल्ट में बनते हैं, और इसको कहा जाता है पाउरोमेटाबोलस डेवलपमेंट, ठीक है। ओनली एडल्ट्स कैन फ्लाई, केवल एडल्ट जो होते हैं वो फ्लाई कर सकते हैं बस। तो ये हो गया पार्ट कॉकरोच वाला, ठीक है। तो बस खत्म हो गया, हमने पूरा का पूरा Mind map देख लिया <clears throat> शुरुआत से लेके आखिरी तक, ठीक है। तो एक बार मैं आपको फिर से दिखा दूं। अच्छा, जो मुझे, अ, वो बताना था, इंफॉर्मेशन देनी थी, वो ये इंफॉर्मेशन थी कि अगर आप Mind map को सिर्फ PDF डाउनलोड कर ले रहे हैं और खुद से पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं तो बे-, अ, मतलब बहुत ही ज़्यादा चांसेस है कि आपको लगेगा कि ये Mind map, अ, कई जगह पे आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो अगर आप खुद से डाउनलोड करके पढ़ना चाह रहे हैं और वीडियो आपने नहीं देखा, बस वीडियो शुरुआत किया और वी-, नीचे डिस्क्रिप्शन गए, PDF डाउनलोड कर लिया और उसे पढ़ रहे हैं, तो आपको नहीं समझ में आएगा, क्योंकि कई चीज़ें मैंने ऐसी बनाई हैं, क्योंकि दूसरे को नोट्स, दूसरे के नोट्स आपको क्यों नहीं समझ आते, क्योंकि वो अपने हिसाब से वो बनाया रहता है ना। और ये मैंने Mind map जो बनाया है वो ऐसा बनाया है कि आप कोई भी पढ़ सकता है, लेकिन कभी-कभी बीच में एक आध जगह ऐसे होता है कि हमें अपने हिसाब से चेंज करना पड़ता है, ठीक है, जगह बचाने के लिए या फिर चीज़ों को शॉर्ट करने के लिए। जैसे मैंने अभी सर्कुलेटरी सिस्टम बताया आपको, देखते हैं उसको हम। ये सर्कुलेटरी सिस्टम, अब ये सर्कुलेटरी सिस्टम मैंने अपने हिसाब से डिजाइन किया है, मतलब कॉकरोच का ही है लेकिन अपने हिसाब से इसमें फिगर दिया है। अब इस फिगर को देख के सर्कुलेटरी सिस्टम आप समझें कोशिश करेंगे तो हो सकता है आपको ना समझ में आए और आप कहेंगे फिर Mind map में दिक्कत है। Mind map में दिक्कत नहीं है, दिक्कत यह है कि आपने थोड़ा वीडियो देखा नहीं है। ठीक है, तो वीडियो देख लिया करिए। अगर वीडियो नहीं देखेंगे तो, अ, ऐसा नहीं है कि कुछ भी नहीं समझ में आएगा, 99% चीजें समझ में आ जाएंगी, लेकिन जो 1% है उसमें आपको दिक्कत होगी। ठीक है, तो वीडियो अगर आपको पूरा समझना हुआ करे तो, अगर टाइम हुआ करे तो वीडियो देख लिएगा, नहीं टाइम है जैसे कल पेपर है या 5-6 दिन बाद ही पेपर है तो कोई जरूरत नहीं है वीडियो देखने की, आप PDF डाउनलोड करिए, आराम से पढ़िए।